नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, विपक्षी गठबंधन India की तीसरी बैठक मुंबई में होनी है, जिसको लेकर बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि Arvind Kejriwal इस बैठक में शामिल होंगे और इस बात की पुष्टि खुद Arvind Kejriwal ने की है। दरअसल जिस तरह से दिल्ली में Aam Aadmi Party और कांग्रेस में दरार की खबरें सामने आ रही थी, उसको लेकर ये कयास लगाया जा रहा था कि हो सकता है कि Arvind Kejriwal विपक्षी गठबंधन से दूरी बना ले, बैठक में ना जाए, लेकिन अभी कुछ देर पहले ही Arvind Kejriwal ने इस बात की जानकारी दी है कि वो इस बैठक में शामिल होंगे। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. पहले ये कयास लगाया जा रहा था कि Arvind Kejriwal नहीं जाएंगे, लेकिन अब वो खुद कह रहे हैं कि वो जाएंगे। आखिर क्यों अब Arvind Kejriwal Mumbai जाने वाले हैं?
देखिए, दो तीन पहलू है जिसको समझना जरूरी है। ये जाना भी क्या जाना है कि दिल्ली में Aam Aadmi Party ने ताल ठोक के कह दिया कि सातों की सातों सीटों पे हम चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस पार्टी के कोई छोटे मोटे लीडर नहीं, rahul gandhi और खड़गे साहब के साथ दिल्ली के स्थानीय लीडर्स ने मीटिंग की और मीटिंग के बाद यह तय किया गया कि हम सातों के सात सीट पे चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि पिछली बार से जो है हमने Aam Aadmi Party से ज्यादा वोट ला करके नंबर टू की पार्टी हम थे, तो यहां पे डोमिनेंट पार्टी हम ही लोग हैं। लोक विधानसभा के चुनाव में भले ही केजरीवाल जीत गए हों, लेकिन हम एक इंच जमीन जो है वो कंसीड नहीं करने वाले हैं। तो कांग्रेस पार्टी कह रही है कि हम सात सीट पे लड़ेंगे, Aam Aadmi Party कह रही है कि हम सात सीट पे लड़ेंगे। भाई तो जा कहाँ रहे हो? Then why you are going to Mumbai? जब गठबंधन होना ही नहीं है तो मुंबई जाकर के करना क्या है वहां पे? तमाशा। एग्जैक्टली तमाशा ही होने वाला है, क्योंकि गुजरात में भी कांग्रेस पार्टी ने कह दिया कि भाई हम कोई अलायंस नहीं करेंगे। Aam Aadmi Party जो है कांग्रेस पार्टी को नुकसान कर रही है। पंजाब में भी कह दिया गया कि भाई हम अलायंस नहीं करेंगे, हम तो इन लोगों का चेहरा तक नहीं देखना चाहते। और वाजिब सी बात है, कई सारे जो पूर्व मंत्री थे कांग्रेस पार्टी की सरकार में पिछली बार, उसको भगवंत मान ने जेल में डाल दिया है। कई सारे लोगों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई हो रही है। और ये सब कुछ बचा हुआ था, जो, जो कुछ भी थोड़ा कुछ जो होप बचा हुआ था वो केजरीवाल ने छत्तीसगढ़ और एमपी जाकर के वो पूरा कर दिया। छत्तीसगढ़ में कह रहे हैं कि भाई सारी की सारी नब्बे सीटों के ऊपर वो चुनाव लड़ेंगे और सारी सीटों पर चुनाव भी लड़ेंगे। और ये भी कह दिया कि बड़ी भ्रष्ट सरकार चल रही है कांग्रेस पार्टी की, हम भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देंगे, ये चोरों की सरकार है। और उसके बाद जब आपने रायपुर में जाकर के ये घोषणा कर दी तो यहां पे पवन खेड़ा साहब दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे हैं कि उनको दिल्ली देखना चाहिए, बेड़ा गर्क करके रख दिया है दिल्ली को।
लेकिन बताया जा रहा है कि बैठक का मेन मुद्दा ही यही है कि सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा होगी, लेकिन उसके पहले जिस तरह से आप बता रहे हैं कि तकरार है, तो बैठक में क्या होगा?
बैठक में होगा ये कि वहां बेइज्जती की जाएगी। केजरीवाल बेइज्जत होकर के महाराष्ट्र से आने वाले हैं मुंबई में, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के सूत्र बता रहे हैं कि इस बार अगर वो वहां आते हैं तो जिस तरीके से इनकी बेइज्जती की गई, कहां, पटना में, जहां चारों तरफ से खड़गे ने भी डांटा, उमर अब्दुल्ला भी पीछे पड़ गए, सारे लोग केजरीवाल के पीछे पड़ गए, उस वजह से वो मीटिंग छोड़ के अपने भाग के चले आए। यही हुआ था ना, प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं गए। उसी तरह की बेइज्जती। लेकिन केजरीवाल, जो मैं बार बार कहता हूं कि हिंदुस्तान की राजनीति का अगर कोई नटवरलाल है, शातिर दिमाग चलाने वाला, वो दरअसल केजरीवाल ही हैं। वो क्यों? क्योंकि वो ये नहीं चाहते कि लोग ये कहें कि गठबंधन तो तैयार हो रही थी, केजरीवाल ने खेल खराब कर दिया। गठबंधन नहीं होना है, ये बात समझ लीजिए। ये कोई I dot N dot D dot I dot A जो बनने वाला है, इसमें कोई सीट शेयरिंग का कहीं कोई गुंजाइश ही नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि 26 के 26 जो लोग इस गठबंधन में हैं उसमें तो पांच को आप बाहर कर दीजिए। वो तो ऑलरेडी केरल में ये लोग कह रहे हैं भाई कांग्रेस पार्टी को पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं कि भाई जो राजीव rahul gandhi आते हैं वायनाड, ये तुच्छ राजनीति करते हैं, ये पिटी पॉलिटिक्स करते हैं, घटिया आदमी है। अब वहां की कांग्रेस पार्टी कह रही है कि भाई ये जो वामपंथियों की सरकार है बड़ी भ्रष्ट है, वो ठीक सरकार नहीं चल रही है, तो वहां आप तो साथ में नहीं लड़ोगे, वहां तो कोई गठबंधन नहीं है। तो ये जो 26 में से 5 लेफ्ट अलायंस है एलडीएफ का, वो तो बाहर गया। फिर उसके बाद आपका गठबंधन सीपीएम और सीपीआई के साथ, आरएसपी के साथ बंगाल में आप चुनाव लड़ोगे साथ में। अभी 5 तारीख को चुनाव होने वाला है, बाय इलेक्शन हो रहा है, वहां पे तृणमूल के खिलाफ कांग्रेस पार्टी लड़ रही है वामपंथियों के साथ मिलके, तो वो भी नहीं होने वाला है। दिक्कत ये हो रही है कि भाई आप Aam Aadmi Party साथ में नहीं, समाजवादी पार्टी अभी तक को डिक्लेरेशन नहीं हुआ है कि भाई साथ में लड़ेंगे, साथ में लड़ने को कोई तैयार नहीं, लेकिन मुंबई जाने को सारे लोग बेताब हैं।
तो जिस तरह से केजरीवाल ने बयान दिया है कि वो जाएंगे, तो ये केजरीवाल का सरेंडर है या कांग्रेस पार्टी का सरेंडर है? चल क्या रहा है दोनों पार्टी?
देखिए, राजनीति में ये जो एक मुहिम हुई है, बेसिक पर्पस क्या है इन पार्टीज का? जो जो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, जिनके अंदर वो जो है वो ख्वाहिश जगी है, जिनको रात में सपने आते हैं कि वो जो है 2024 में लाल किले पे तिरंगा फहरा रहे हैं, है ना, रात में सपनाते हैं और ढकढका के जगते हैं, उनको ये लगता है कि सबसे ज्यादा लड़ने वाला प्रधानमंत्री के खिलाफ मैं नजर आना चाहिए और मोदी के खिलाफ एक गठबंधन बना है तो कतई मेरे ऊपर ये ठीकरा ना फूटे कि मैंने गठबंधन की एकता को तोड़ दिया। सारे लोग इसलिए आप देखिए चुनाव लड़ रहे हैं साथ में, अलग-अलग लड़ रहे हैं चुनाव बंगाल में, लेकिन सोनिया गांधी बगल में बिठा करके। अभी देखिए वहां पे बंगाल में, अभी वहां पे जादवपुर यूनिवर्सिटी में एक लड़के की मौत हो गई, कांग्रेस पार्टी फ्रंट लाइन पे जाकर के वहां पे लड़ रही है, कह रही है कि भाई लॉ एंड ऑर्डर है ही नहीं यहाँ पे। अधीर रंजन चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ममता बनर्जी के खिलाफ, लेकिन मुंबई पहुंच जाएगी ममता बनर्जी। सारे लोग दरअसल इस फिराक में हैं कि ये ठीकरा जो है वो कांग्रेस पार्टी के सर फूटे कि आपकी वजह से गठबंधन नहीं हो पाया और इसलिए Rahul Gandhi is not fit to fight against PM Modi.
लेकिन कांग्रेस के एक नेता का आज सुबह सुबह बयान सामने आया कि चुनाव के बाद विपक्ष का पीएम कैंडिडेट कौन होगा उसकी घोषणा होगी। क्या इससे सारा विपक्ष सहमत हो पाएगा?
तो इसका मतलब यह है कि मुंबई में कोई फैसला नहीं होगा। अगर कांग्रेस पार्टी की तरफ से यह बयान आ रहा है कि प्रधानमंत्री कौन होगा बाद में देखा जाएगा, इसका मतलब कोई सहमति नहीं बनी है अभी तक। चुनाव से पहले से पब्लिक तो ढूंढ रही कि भाई कौन होगा। भाई आप अगर उम्मीदवार खड़े नहीं करोगे तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि लालू यादव भी बन सकते हैं, अखिलेश यादव भी बन सकते हैं, उद्धव ठाकरे भी बन सकते हैं, हेमंत सोरेन भी बन सकते हैं, कोई भी, कोई भी प्रधानमंत्री बन सकता है। तो ये असमंजस की स्थिति में पब्लिक तो आपको वोट करेगी नहीं। अब दिक्कत क्या है कि कांग्रेस पार्टी rahul gandhi को बचा के लेकर चलना चाह रही है। उनको ये डर सता रहा है कि अगर rahul gandhi का नाम हमने आगे कर दिया तो ऑब्वियस सी बात है लोग भाग जाएंगे, क्योंकि सब पांच-पांच प्रधानमंत्री घूम रहे हैं इस I.N.D.I.A में, पांच-पांच प्रधानमंत्री हैं यहाँ पे, तो वो टूट जाएगा। तो आपसे लोग यही कहेंगे कि भाई rahul gandhi को आपने आगे कर दिया, हम rahul gandhi को नहीं मानते, और इसलिए ये डिसीजन कांग्रेस पार्टी ने अकेले ली है। तो ये जो गठबंधन नहीं बन सका उसके लिए कांग्रेस पार्टी जिम्मेदार है। प्राइवेटली किसी से पूछिए, कांग्रेस पार्टी के बड़े लीडर से, भाई प्रधानमंत्री कौन होगा, वो बिल्कुल असर्ट करके कहते हैं कि ऑब्वियस सी बात है लार्जेस्ट पार्टी हमें, हमारे लीडर बनेंगे, rahul gandhi प्रधानमंत्री बनेंगे, दूसरे के तो कोई सवाल ही नहीं है। तो ये सारे लोग जान रहे हैं और सब लोग उस दांव पेच में चल रहे हैं कि गठबंधन टूटे तो ठीक रहा, कांग्रेस पार्टी के सिर पे फूटे, और ताकि हम फिर अपना अलग प्लान बना सकते हैं कि भाई हम हैं प्रधानमंत्री के असली उम्मीदवार। तो ये खेल चल रहा है। लेकिन जो कांग्रेस पार्टी की तरफ से खबर आ रही है Kejriwal का वो पहले ऐड आता था ना, पान पराग से स्वागत किया जाए, तो वो पान पराग की डिबिया जो है वो तैयार हो गई है। वहाँ बहुत बड़ा तमाशा होने वाला है।
नीतीश कुमार का क्या होगा? क्या संयोजक के नाम पे मुहर लगेगी?
नीतीश कुमार बेचारे पता नहीं ना वो उनको, मैं बार बार Capital TV के दर्शक अगर इस चीज़ को रिकॉल करेंगे, हम लोग लगातार इस बात को कहते आ रहे हैं, नीतीश कुमार को फुलंगी पे सब लोगों ने चढ़ा दिया, मतलब पेड़ के सबसे ऊंचाई टहनी पर बिठा दिया और सब लोग सीढ़ी लेके भाग गए। वो बेचारे वहाँ पे अनबैलेंस हो गए हैं। बिहार में ही उनको दिक्कत हो रही है, बिहार में ही वो महा जो महागठबंधन है तथाकथित, उसमें वो रह पाएंगे, पार्टी बचा पाएंगे, उस पर सवाल है। कन्वेनर और प्रधानमंत्री का चेहरा बनना ये उनके लिए बहुत दूर की कौड़ी हो गई।
और शरद पवार क्या जाएंगे बैठक?
शरद पवार तो जाएंगे, Sharad Pawar is a big player. Sharad Pawar को आप कम मत आंकिए, वो मीटिंग में ज़रूर होंगे। मीटिंग में कुछ भी हो जाए, कितनी भी बेइज्जती हो जाए, कितनी भी उनकी साख और उनके इज्जत प्रतिष्ठा पे वहाँ पे जो है छिटाकसी की जाए, लेकिन फिर भी वो जाएंगे। वो सोनिया गांधी से अलग अपने आप को नहीं रख सकते और इसके लिए वो तमाम तरह के खेल खेल रहे हैं। अब तो कांग्रेस पार्टी भी कह रही है कि ये जो भतीजा जो चला गया है बीजेपी के साथ, ये पूरी प्लानिंग जो है वो शरद पवार खुद ने की है।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो विपक्षी गठबंधन India की अगली बैठक 31 अगस्त और 1 सितंबर को मुंबई के हयात होटल में होनी है, जिसको लेकर तैयारियां भी की जा रही हैं। बताया जा रहा है कि इस बैठक में विपक्षी गठबंधन India का लोगो क्या होगा उसे लॉन्च किया जाएगा, संयोजक के नाम पे मुहर लगेगी और सीट शेयरिंग के मुद्दे पे भी चर्चा होगी। इसी बीच आज की बड़ी खबर यह है कि जिस तरह से तकरार की खबर Arvind Kejriwal और कांग्रेस पार्टी के बीच में आ रही थी, उसी बीच Arvind Kejriwal ने यह ऐलान किया है कि वो मुंबई में होने वाली बैठक में शामिल होंगे। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.